दोस्तों, अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden के द्वारा कल रात में जो ट्वीट आपका सामने आया और जिस प्रकार से उन्होंने आगे आने वाले राष्ट्रपति चुनाव के लिए अपना नाम वापस लेने की घोषणा की है, उसके बाद अलग अलग न्यूज़पेपर्स पर जो हेडलाइन है और जो उसका फ्रंट पेज है उस पर Joe Biden ही नजर आ रहे हैं। डेली एक्सप्रेस को आप देख सकते हैं, Biden quits, Biden out, Kamala in, Daily Mail. यानी कि Joe Biden तो अब आपके राष्ट्रपति चुनाव से बाहर हो चुके हैं, लेकिन क्या kamala harris आपके यहाँ पर अगली राष्ट्रपति बन सकती हैं? इसके अलावा कुछ और न्यूज़पेपर्स हैं, द टाइम्स में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रंट पेज पर Joe Biden और उनकी न्यूज़ को जगह दी गई है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। उसका कारण यह है कि अमेरिका दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश है और शक्तिशाली देश को चलाएगा कौन, इसके प्रेसिडेंट कौन बनेंगे, अगले राष्ट्रपति चुनाव में कौन आपका यहाँ पर खड़ा हो रहा है, ये एक बहुत बड़ी न्यूज़ आपके यहाँ पर बनती है। अभी तक अमेरिकन प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में जो आगे आने वाले राष्ट्रपति पद के चुनाव हैं, उसमें दो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडिडेट आपके यहाँ पर थे, Joe Biden और डोनाल्ड ट्रंप। डोनाल्ड ट्रंप पर अभी बीते दिनों पहले आपका यहाँ पर जो आ, हमला हुआ, उनको मारने, उनकी हत्या करने की जो कोशिश की गई, उसके बाद आ, उनके जीतने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ गए हैं। और इसके ऑपोजिट अगर हम बात यहाँ पर करें Joe Biden, तो कई सारे ऐसे रीजंस हैं जिनकी वजह से ऐसा माना जा रहा है कि Joe Biden ने यहाँ पर राष्ट्रपति पद के चुनाव से अपना नाम वापस लिया है। देखिए, इसके पीछे कई रीजन है। पहली चीज तो यह है कि आपने बराक ओबामा का बयान भी सुना होगा कि बराक ओबामा तो ये चाहते थे कि Joe Biden राष्ट्रपति पद का चुनाव ना लड़े, ठीक है, तो उन्होंने तो पहले ही उनको मना किया था। और उसके अलावा अगर हम बात यहाँ पर करें कुछ मेन रीजन जिसकी वजह से जो उनकी पार्टी है, देखिए याद रखिएगा कि Joe Biden डेमोक्रेटिक पार्टी से चुनाव लड़ रहे थे या उनके लीडर थे, उनके कैंडिडेट थे। और डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो डोनाल्ड ट्रंप किस पॉलिटिकल पार्टी से बिलोंग करते हैं, मुझे फटाफट से कमेंट करके बताइएगा। तो यहाँ पर व्हाइट हाउस ने, जो कि अमेरिका का प्रेसिडेंट हाउस है, अमेरिका का राष्ट्रपति भवन है, तो इन्होंने बेसिकली कल रात को ही ये इंफॉर्मेशन आपकी यहाँ पर साझा कर दी थी कि 2024 की अगर हम बात करें तो प्रेसिडेंशियल रेस से अमेरिका के वर्तमान जो प्रेसिडेंट है Joe Biden, वो बाहर हो गए हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ था, अमेरिका में होता क्या है कि बेसिकली जो भी प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स होते हैं, राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार होते हैं, उनके उनकी पब्लिक में एक डिबेट होती है। तो रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनकी जो डिबेट आपकी हुई थी वो बहुत बुरी साबित हुई डोनाल्ड ट्रंप के लिए। उनके आंसर्स काफ़ी ख़राब थे वहाँ पर और कहीं ना कहीं वहाँ से एक हवा बनी कि डोनाल्ड ट्रंप एक बेहतर उम्मीदवार हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात यहाँ पर करें, उनकी हेल्थ को लेकर भी यहाँ पर प्रॉब्लम्स थी, उसको लेकर भी संदेह था कि उनकी जो फिटनेस है वो उतनी बेहतर नहीं है, ठीक है, काफ़ी बूढ़े हैं वो और उनकी फिटनेस उनका साथ नहीं दे रही है। तो अमेरिका में राष्ट्रपति पद के चुनाव होने से ठीक चार महीने पहले उन्होंने अपना नाम अब यहाँ पर वापस ले लिया है।
तो अब यहाँ पर सवाल उठता है कि अब डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट में अगर हम बात करें डेमोक्रेटिक पार्टी किसे यहाँ पर मैदान में उतार सकती है, तो सबसे आगे जो नाम आपका सामने आ, सामने आया है वो kamala harris का है और ये नाम खुद सजेस्ट किया है Joe Biden ने। जाते जाते Joe Biden ने ये सजेस्ट किया अपनी पार्टी को, डेमोक्रेटिक पार्टी को, कि जो वर्तमान उपराष्ट्रपति हैं kamala harris, उनको राष्ट्रपति पद के लिए वो समर्थन करेंगे और पार्टी को भी एकजुट होके उनका समर्थन करना चाहिए, पार्टी को भी उन्हें अपना प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बनाना चाहिए। लेकिन अब ये वक्त ही बताएगा कि क्या आगे आने वाले वक्त में, आगे आने वाले समय में kamala harris, जो कि भारतीय मूल की यानी कि भारतीय अफ्रीकी विमेन है, भारतीय मूल से भी मतलब भारतीय भी हैं और अफ्रीकन, ठीक है, तो वो भारतीय अफ्रीकी kamala harris के आगे आने वाले समय में क्या अमेरिका की प्रेसिडेंट बन सकती हैं या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। Joe Biden अपना जो कार्यकाल है वो पूरा करेंगे। Joe Biden का कार्यकाल 20 जनवरी 2025 को आपके यहाँ पर समाप्त होगा, तब तक वो अमेरिका के प्रेसिडेंट बने रहेंगे और उसके बाद जो भी नया प्रेसिडेंट चुना जाएगा वो आपका यहाँ पर क्या होगा, आपका नया प्रेसिडेंट आपके यहाँ पर बनेगा। डोनाल्ड ट्रंप का भी इसके बाद जो अनाउंसमेंट आया है वो ये, जो उनकी तरफ से बयान आया है कि kamala harris को हराना और भी आसान होगा, लेकिन kamala harris याद रखिए वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं और इतना आसान भी नहीं होगा और एक भारतीय मूल की पर्सनैलिटी है kamala harris, तो यहाँ पर क्या उन्हें अच्छा खासा समर्थन मिलेगा या नहीं, या फिर डेमोक्रेटिक पार्टी kamala harris, कमरा kamala harris की अगर हम बात करें तो वो Joe Biden की तरफ से रिकमेंडेशन है, पार्टी की तरफ से रिकमेंडेशन नहीं है जो उनकी डेमोक्रेटिक पार्टी है, ठीक है, उन्होंने अपनी तरफ से रिकमेंड किया है। अब देखना यह कि क्या डेमोक्रेटिक पार्टी Joe Biden के डिसीजन के साथ kamala harris को अगला राष्ट्रपति बनने के लिए कैंडिडेट के तौर पर मैदान पर उतार सकती है या नहीं। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से अगर हम बात करें, बीते कुछ समय में आ, Joe Biden को लेकर तरह तरह के तंज कसे गए। उन्हें बोला गया he is not fit to run, यानी कि वो इलेक्शन कैंपेन के लिए तैयार नहीं है, फिट नहीं है, and is certainly not fit to serve, यानी कि अगले प्रेसिडेंट के तौर पर सर्टेनली वो फिट नहीं है, वो अपनी सेवाएँ नहीं दे पाएँगे, यानी कि शारीरिक तौर पर हेल्थ इश्यूज की वजह से वो वैसे भी फिट नहीं है, ऐसा डोनाल्ड ट्रंप ने कहा। तो अब आगे आने वाले वक्त में यह देखना होगा कि अब देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा बदलाव हुआ है कि अब तो Joe Biden साहब पद से बाहर हो गए हैं, मतलब रेस से बाहर हो गए हैं। अब उन्होंने नाम सजेस्ट किया है kamala harris का, ठीक है, जो डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से अगली उम्मीदवार हो सकती है राष्ट्रपति पद के लिए। और यहाँ पर राष्ट्रपति पद के उम्मीदवारी में सबसे आगे चल रहे हैं आपके डोनाल्ड ट्रंप, रिपब्लिकन पार्टी से बिलोंग करते हैं। हाल ही में हुए इनके हत्या के प्रयास के बाद काफी ज्यादा पब्लिक का समर्थन इनको यहाँ पर मिल रहा है। तो अब देखना यह है कि क्या डेमोक्रेटिक पार्टी kamala harris जो भारतीय मूल की हैं, क्या उन्हें अपना नेक्स्ट प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बनाएगा या नहीं।
या किसी नए कैंडिडेट का नाम सामने आएगा या नहीं, ये भी वक्त ही हमें बताएगा। लेकिन अगर कमला हैरिस का नाम सामने आता है तो ये सबसे बड़ी टक्कर होगी, कहने का मतलब, क्योंकि वो वाइस प्रेसिडेंट है, इतनी कमजोर कैंडिडेट नहीं है। तो डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस, क्या डोनाल्ड ट्रंप के सामने कमला हैरिस अमेरिका में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस के लिए एक बेहतर उम्मीदवार है? तो मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपकी इस बारे में क्या राय है और आपको क्या लगता है कि क्या आगे आने वाले वक्त में अमेरिका में भी एक भारतीय मूल की पर्सनैलिटी प्रेसिडेंट बन सकती हैं, हाँ या ना, मुझे जरूर लिखकर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आपकी क्या राय है वो मुझे जरूर लिखकर बताइएगा। उम्मीद है कि ये मुद्दा आपको समझ में आया होगा। आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, अपकमिंग एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए Embibe एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। Embibe एप्लीकेशन पर आप Embibe Simple के सब्सक्रिप्शन को लेकर आप वहां पर लाइव क्लासेस, मॉक टेस्ट और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप Embibe Simple का सब्सक्रिप्शन थ्री मंथ्स के लिए ले सकते हैं, जहां पर आपको सभी एग्जाम कैटेगरीज में bank, SSC, railway, defence, UGC, NEET, JEE सभी एग्जाम कैटेगरीज का सब्सक्रिप्शन एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगा। Live classes, mock test, practice question, सब कुछ। वन ईयर सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, वन मंथ सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं। अगर आप थ्री मंथ सब्सक्रिप्शन आप यहां पर लेते हैं तो इसके लिए आप कोड यहां पर यूज करेंगे अचीव 15 कोड, तो आपको 15% का डिस्काउंट थ्री मंथ सब्सक्रिप्शन पर मिल जाएगा। और अगर आप यहां पर कोड यूज करते हैं अनलॉक 20 कोड, तो आपको 20% का डिस्काउंट एनुअल सब्सक्रिप्शंस पर मिल जाएगा। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much and keep imbibing because imbibing is better than learning. Video पसंद आया हो तो सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं। Thank you.